पुरारातेरन्तः पुरमसि तत्त्वस्तव चरणयोः सपर्यामर्यादा तरल करुणानाम सुलभा। तथा ह्येते नीता शतमख मुखा सिद्धिमतुलां तव द्वारोपान्तस्थिभिः अणिमाद्याभिः अमराः। हे माँ, आप तो त्रिपुरारी की पत्नी हैं और आप उनके अंतःपुर में रहती हैं, त्रिपुरारी के साथ आप अंतःपुर में रहने वाली हैं, यानी कि आप शिव जी के हृदय में, मन में, शिव जी के अंदर आप ही तो शक्ति हैं, शिव जी की आत्मा वो आप ही तो हैं। तो आपको पाने के लिए कहते हैं कि जब तक किसी ने अपने इंद्रियों को न जीता हो, जब तक कोई शिव में न बना हो, शिव ने अपने इंद्रियों को ऐसा जीता कि कामदेव को भस्म कर देते हैं, उनको अगर कोई आकर्षित कर सकता है तो केवल माँ, ऑर्डिनरी चीज तो उनको आकर्षित नहीं कर सकती शिव जी को। कहते हैं ऐसा कोई भगत जिसने अपने इंद्रियों को जीता हो, इंद्रियों को जीतना यानी जिसकी इंद्रियां संसार में नहीं लगी है, जिसकी इंद्रियां केवल वो भंवरे के जैसे आपके चरणों में लगी है, जो हंस की तरह केवल जिसका मन आपके चर्चाओं में घूमता है, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं तरल करणानाम, जिनका कर्ण अंतःकरण शुद्ध है, तरल है, निर्मल है, छल कपट से दूर है। समझ में आया? अंतःकरण माँ को पाने के लिए कई बार लोग आते हैं ना, कितना लाख जपूं, कितने माले जपनी है, कौन कौन से दिन जपना है, ऐसे पूछते हैं। जपिए, लेकिन मेन चीज क्या है कि आपका हृदय सरल हो, छल कपट से दूर हो, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ लिखा है जब तक तरल करना नाम, जब तक अंतः प्योर नहीं होता ना, तब तक माँ को पाना बहुत कठिन है। शिव जी के जैसे भोलेनाथ, शिव जी का नाम क्या है? भोलेनाथ। भोले बन जाओ। जब तक संसार के खेल भी करते रहोगे और माला भी जपते रहोगे तो बड़ा मुश्किल है। माला जपोगे इच्छाएं पूरी होती रहेंगी, लेकिन माँ के चरणों तक पहुंचना, जैसे शंकराचार्य देख रहे हैं, ये देखने की इच्छा होनी चाहिए। उसके लिए तो हृदय एकदम सरल होना पड़ेगा, एकदम खाली, कुछ और हृदय में है ही नहीं बात, केवल माँ, बाबा और उनकी कथा, बस। जिसका ऐसा हृदय होगा उसको माँ के चरण, फिर माँ कभी छूटती नहीं, माँ हमेशा उसके साथ रहती है, हर पल हर पल, ठीक है ना। तो यहाँ वो बता रहे हैं कि इसीलिए तो अगर हृदय में आपके कोई अन्य इच्छा है तो माँ को पूरी तरह से आप प्राप्त नहीं कर सकते हो। आपकी एंट्री केवल वो एक गेट तक होगी जहां अणिमा, लघिमा इत्यादि सिद्धियां वो गेट पर हैं बस।
आपके मन में सिद्धि की इच्छा है, हम ललिता को जपेंगे और हम खूब खूब सिद्धियां पालेंगे। सिद्धियों की इच्छा रखने वाले आप अगर वैसी साधना कर रहे हैं तो आप इंद्रलोक जाएंगे। कह रहे हैं यहाँ पर लिखा है, इंद्र इत्यादि भी अंदर नहीं जा पाते हैं, उनको अणिमा इत्यादि जो है वो रोक देती हैं। जो माँ के जप में लगा है, माँ के साधना में लगा है, जिसने सिद्धियों तक को भी त्याग दिया कि मुझे सिद्धियां नहीं चाहिए, हमने पहले श्लोकों में पढ़ा है, सिद्धियां पीछे पड़ी रहेंगी आपके, आ जाओ मैं ये सिद्धियां ले लो ले लो ले लो। बोलता मुझे सिद्धि नहीं चाहिए, मैं तो भंवरे के जैसे बस माँ के चरणों में रहना चाहता हूं। जिसका हृदय इतना तरल हो जाएगा, इतना निर्मल हो जाएगा, उसको तो माँ के चरण में मिलेंगे, मतलब रहने को मिलेगा। लेकिन आप सिद्धियों के पीछे भाग रहे हैं तो ठीक है, आपको उधर ही गेट पे रोक दिया जाएगा जहां पर ये अणिमा, लघिमा, गरिमा, प्राप्ति, सारी सिद्धियां हैं, आप वहीं तक पहुंचेंगे। वहां तक इंद्र को भी उधर तक ही जाने को मिलता है, नहीं तो आप सिद्धियों में भटकते रहेंगे। सिद्धियां तो बहुत मिलती है, मैं सच कहती हूँ, ललिता के का साधना करने वाले को वाक सिद्धि तो ऐसे ही आ जाती, आज मतलब आसानी से मिल जाता है। दूसरे का मन पढ़ लेना, इच्छित वस्तु को प्राप्त कर लेना, ये सब तो ऐसे ही है, बस किसी को भी आ जाएगा। लेकिन माँ को प्राप्त करना, इससे बढ़कर के सिद्धि और कुछ है नहीं। माँ के चरणों को प्राप्त करने से बढ़कर के सिद्धि है नहीं। बाकी की सिद्धियां आपको फंसाएंगी, फिर से संसार में भेजेंगी, लेकिन माँ के चरणों को प्राप्त करने की इच्छा, ये पालना आप, यही सबसे बड़ी सिद्धि है। माँ के प्रेम में दिन रात डूबे रहें, यही सबसे बड़ी सिद्धि है।